श्री गनेशाय नमः नमस्काद दोस्तों कैसे हैं आप मैं हूँ चिरागदारु वाला और आज हम बात करेंगे आज का दिन कैसा रहेगा सबसे पहले हम बात करेंगे मेश राशी की गनेश जी कहते हैं कि विध्याथियों को प्रतियोगिता परिक्षा में उचिक परिणाम मिलेंगे आज का दिन सपनों को साकार करने वाला दिन है आलस के कारण कोई भी काम करने की कोशिश न करें योजनाओ को क्रियांकित करने की बात आती है तो थोड़ी सी आपको दुवीदा होगी अपने किसी करीबी के साथ काम करें वेवसाइक दरश्टी से आज का दिन उत्तम रहेगा घर की सुख सुवीदाओं का ध्यान रखें गले में कुछ संक्रमन की समस्याइं हो सकती है अब हम आएंगे ग्रिशब राशी पे गनेश जी कहते कि इस समय ग्रहों की स्थिति आपके लिए कई अवसरत प्रदान कर रही है इसका पुरा लाब उठाएं सभी कार्य आसानी से पूरे होंगे जिससे मन में प्रफूलता और ताजगी बनी रहेगी यह भी ध्यान रखें कि अधिक काम करने से आपकी सेहत पर असर पढ़ सकता है व्यापार के स्थान पर सयोग्यों का काम के प्रतित पूर्ण समपन रहेगा परिवार के साथ खरीदारी करने में आनन्द आएगा ज्यादा काम करने से आपको ठकान हो सकती है अब हम बात करेंगे मिथुन राशेगी गनेजी कहते हैं कि आज अटका हुआ या फिर उधा दिया हुआ पैसा आपको वापिस मिलेगा धार्मिक मामलों में सफलता मिलने से मन आपका प्रसन रहेगा फोन पर या दोस्तों के साथ समय बर्बाद ना करें कभी कभी आपके अंदर अहंकार की भावनाय आ सकती है जिससे कुछ इश्टों में तनाव भी आ सकता है व्यवसे गती विद्यों में जुड़ा ज्यादा सुधार होने की भी संभावना नहीं दिख रही जीवन साथी के स्वास्त का ग्यान रखना आपकी जिन्मदारी रहेगी सदर्द और तनाव जैसे समस्याइं हो सकती है अब हम आएंगे करकर आशिते गनेश जी कहते हैं कि धार्मिक और अध्यात्मिक शेत्र में आपकी रूची बढ़ेगी इसलिए आपके विचार, सकारात्मक और संतुलित रहेंगे सभी काम योजनावत तरीके से करें समय आपके पक्ष में है कभी कभी विश्वासगात अत्यात्मविश्वास के कारण भी हो सकता है व्यक्तिगत संपर्क आपके लिए लापकारच्ष स्थिती निर्मित करेंगे बाई बेनों के साथ समय बिताने से संबंद और भी मजबूत होंगे स्वास अच्छा रहेगा अब हम आएंगे सिह राशी के गणेजी कहते हैं कि आज का दिन अपने सपनों और महत्वा कांशाओं को पूरा करने और योजन बनाने का है अपनी आवाज सुने और दूसरों से सला की अपेक्षा करते हुए उस पर अमल करें कर्मचारियों के साथ संबन्द खराब न करें क्यूंकि उनका सहयोग आज आपके लिए अवश्यक है आज का दिन उच्सा वधक रहेगा व्यवसाई कुकलब दियां परिवार के सद्वस्यों के लिए खुशियां लाएंगे सावधान इसे ड्राइव करें अब हम आएंगे कन्या राशी पे गनेश जी कहते हैं कि यदि आज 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 किसी पॉलिसी में रुप्या निवेश करने की सोच रहे हैं तो तुरंद देनने लें स्थिति आपके पक्ष में है आमदनी के साथ साथ खाज भी बढ़ सकता है किसी बाहरी व्यक्ति को परिवार और व्यवसाय में हस्चे न करने दे क्योंकि वे गलत फेहनिया पैदा करवा सकते हैं व्यापार स्थल में की गई मेहनत का सही परिणाम न मिलने से आपका मन मायूस रहेगा प्रेम संबंदों में दूरी बनाए रखे स्वास्त अच्छा रहेगा अब हम आएंगे तुला राशी पे गनेश जी कहते हैं कि आप पिछले कुछ समय से चल रही घरेलू समस्याओं कर प्रवादन करने में सक्षम होंगे आपके सोम्य और स्वाहद स्वाव के कारण घर और परिवार में मान संबान बना रहेगा बच्चों को किसी तरीके का निर्न लेने में मदद करें ऐसा करने से उनने सुरक्षा की भावना बड़ेगी उनकी समस्या को लेकर तनाव और गुस्सा समस्या को और बिगाड सकता है विवसेक कार्यों में लापरवाहिं न करें जीवन साथी का भावनात्मक सयोग आपकी कार्य कुशलता को नई उर्जा देगा मौसमी बीमार्या हो सकती है अब हम आएंगे विरिशिक राशी पे गरेश जी कहते हैं कि आज किसी महत्वपुन व्यक्ति से आपकी मुलाकात होगी जिससे आप अपने अंदर एक नई जोश और उज्जा का नुबाव करेंगे आपको वतमान समय में अपने परिवार को नकारात्मक प्रबावों से बचाने के लिए बनाए गए नियोमों का पालन करने के लिए प्रोध सहित किया जाएगा आपका कोई सम्मन हो सकता है या चूरी भी हो सकता है इस समय अपना ध्यान खुद पर रखें कार्य शेत्र में कुछ बदलाव की जरूरत है नए बच्चे के आद्मन की खबर आपको मिल सकती है पेट डर्थ की समस्य हो सकती है अब हम आएंगे धनो राशिके गनेश जी कहते हैं कि आज परिवार और वित्त से जुड़े महत्वपुन निर्ने लेने से सकारात्मक परिनाम आपको मिलेंगे रोजमरा की जिंदिगी के अलवा अपनी छिपी शमताओं के बारे में सोचें और उन्हें जगाएं कोई आपकी बावुकता और उदाता का फाइदा भी उठा सकता है बेकार के प्रेम संबंदों और मनो रंजन आदी में समय बरबाद ना करें जोड़ों में दद हो सकता है अब हम आएंगे मकर राशी पे गनेशी कहते हैं कि आज आप जो भी महत्वपुन निर्ने लेंगे वो आपको सकारात्मक प्लब्दिया दिलाएगा आपकी किसी योजना को गती मिलेगी और आपका मन भी प्रसन होगा दर्म कर्म में भी आस्ता रहेगी मामा पक्ष से किसी प्रकार की गलत फेमी भी उत्पन हो सकती है अधिकारियों से संबात करते समय मानसिक स्थीती पर नियंतरन रखें प्रेम संबंदों में मदूत आएगी शरीर में आलस से बढ़ेगा अब हम आएंगे कुम्ब राशी पे गनजी कहते हैं कि आज भावनाओं को अपने उपर हावी न होने दे वेवारिक निर्नेले जिससे आपको सर्वोत्तम परिनाम प्राप्त होंगे शेर बाजार और जोखिन संबंदी गती विदियो में लापकारी अवसर प्राप्त होंगे अफ़ाव पर बिलकुल भी ध्यान मत दिजिए आज के दिन मार्केटिंग संबंदी गती विदियो में अधिक समय व्यतीत करें किसी पुराने मित्रा से मुलाकात आपकी याद्दाश को ताजा करेगी आपका स्वास्त अच्छा रहेगा अब महेंगे मीन राशी पे गनेश जी कहते हैं कि संपत्ती से जुड़े किसी काम की नजदी की यात्रा हो सकती है कुछ समय मनोरंजन में भी बिताएं आप अपनी कारे कुछलता के कारण कई कारियों को बखुबी पूरा कर पाएंगे द्यान रखे कि इच्छी आपकी खिलाफ मानहानी या आरोग जैसी स्तिती पैदा कर सकती है काम में चल रहे मुश्किलों का असर घर के माहुल पर पढ़ सकता है एलर्जी जैसी कोई समस्या भी हो सकती है इसलिए थोड़ा सा सवधान रहे आज का दिन आप सभी के लिए बहुती बहतरीन रहेगा श्री गनेशा नम्हार